Welcome to my channel logic Pathshala. Start करते हैं ब्लड रिलेशन का एक और पार्ट। आज इसमें पार्ट नंबर फोर रहेगा और आज हम टाइप नंबर सेकंड पढ़ेंगे। इससे पहले के क्वेश्चंस तो हमने पढ़े थे, वो एक ही टाइप के पढ़े थे। आज पढ़ते हैं उससे नया टाइप और ब्लड रिलेशन में ही ये क्वेश्चन हम यहाँ पे इन क्वेश्चन को बहुत ज़्यादा अच्छे से समझिएगा, क्योंकि ये क्वेश्चन जो होते हैं ना वो बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजिंग वाले होते हैं। इससे पहले वाले क्वेश्चन आप सिंपली इजीली कर सकते हैं, यहाँ पर क्या होता है समझ ही नहीं आता कि किसका किससे रिलेशन दिखाना है। तो इन क्वेश्चंस की शुरुआत अच्छे से करिए और पहले की वीडियो अगर आपको देखनी हो तो आप रीजनिंग की प्लेलिस्ट में जाके वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। वहाँ पे आपको सभी जो भी चैप्टर्स अभी तक हो चुके हैं उन सभी की वीडियोस मिल जाएंगी। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे क्या है, किस तरीके से क्वेश्चन आता है, पहले क्वेश्चन पढ़ते हैं अच्छे से। क्या बोला है कि एक फोटोग्राफ में एक व्यक्ति की ओर इशारा करते हुए विकी ने कहा। अब ये ध्यान देना है कि भाई कह कौन रहा है और इशारा किसकी तरफ हो रहा है, दो बातें यहाँ से। तो इशारा किसकी तरफ हो रहा है कि व्यक्ति की तरफ को पॉइंट आउट कर रहा है। कौन पॉइंट आउट कर रहा है, विक्की कर रहा है कि भाई उस व्यक्ति को देखो, उस व्यक्ति की तरफ इशारा करते हुए बता रहा है विक्की। क्या बता रहा है कि वह मेरे बहन के पिता की, मेरे बहन यानी कि किसकी बहन हुई। अगर विक्की बोल रहा है तो वो उसकी अपनी खुद की बहन के लिए बोल रहा है ना कि मेरे बहन की, तो यहीं से आपको समझ आना है कि भाई ये मेरे बहन किसकी बात हो रही है, खुद विक्की की ही बात हो रही है। ठीक है, तो हम बना लेते हैं। मान लीजिए यहाँ पे विक्की है, ये है हम विक्की और इसकी कोई बहन है, ये हो गई इसकी बहन, क्योंकि साथ में है, क्योंकि बहन भाई है तो साथ में बनाएंगे और माइनस साइन बनाया तो हमें पता चल जाएगा कि ये बहन की बात हो रही है। मेरे बहन के पिता, तो पिता तो ऊपर आएंगे, तो भाई पिता को हमने क्या कर लिया, ऊपर बना लिया। कि पत्नी का भाई है, तो पिता की पत्नी, ये डबल रिलेशन हमने दिखाया क्योंकि ये हस्बैंड वाइफ हो गए, पिता की पत्नी का भाई है तो यहाँ पे भाई बन जाएगा, क्योंकि ये पत्नी का भाई सेम जनरेशन में आएगा उनकी, इसलिए आपको इसको उन्हीं के साथ में बनाना है। ठीक है, एक बार दोबारा से इतनी बार समझ लीजिए कि इसमें क्या बोला गया है कि भाई ये जो मेरे बहन वाली बात हो रही है, विक्की जब कह रहा है तो खुद अपनी बहन के लिए बोल रहा है, तो यहाँ पे हमने विक्की को बनाया, उसकी कोई बहन है, बहन के पिता यानी बहन के पिता ऊपर आ गए, विक्की के भी पिता ही होंगे, कि पत्नी का भाई है तो पत्नी साइड में बनी और डबल हमने साइन दिखाया तो हमें पता चल गया कि ये हस्बैंड वाइफ है और उनकी भी पत्नी का भाई है, तो भाई को हमने प्लस से यहीं दिखा दिया साथ में। ठीक है, आप क्या पूछा है उन्होंने कि बताइए उस व्यक्ति के पिता का मेरे पिता से क्या संबंध है। मेरे पिता यानी किसके पिता की बात हो रही है, ये मेरे पिता यानी विक्की के पिता की बात हो रही है। ठीक है, और उस व्यक्ति के पिता का, विक्की के पिताजी तो यही होंगे, ये विक्की के कौन हो गए? पिता हो गए। और उस व्यक्ति यानी इसकी बात हो रही है। देखिए व्यक्ति अगर आपको यहाँ पे कंफ्यूजन भी हो रहा है तो एक तो ये व्यक्ति हो गए, ठीक है, और कौन सा यही तो हो गए ना, तो ये है जिसकी व्यक्ति की तरफ विक्की ने इशारा किया है, ठीक है। तो बताना है कि इस व्यक्ति के पिता का, तो इस व्यक्ति के जो पिता होंगे ये कौन हो गया? हमारा व्यक्ति हो गया वो जिसकी तरफ विकी ने इशारा किया था, और इनके पिताजी कहाँ गए? ऊपर आ गए। तो इस व्यक्ति के पिता का मेरे पिता से क्या संबंध होगा? तो भाई इनका संबंध बताओ इनसे, ये इस तरीके से बताना है, ठीक है। तो आप बताइए ये ये व्यक्ति जो है वो कौन है? देखिए कोई है उनकी वाइफ, वाइफ के जो पिताजी हैं, तो ये वाइफ के पिताजी तो हो गए ना, सीधी सीधी बात कहें तो, क्योंकि ये दोनों तो बहन भाई हैं, तो वाइफ के पिताजी वाइफ के हस्बैंड के क्या लगेंगे बताइए, क्योंकि हमें इस व्यक्ति का बताना है। अगर इनका बताना होता ना तो ये दामाद लगते, और उनके पिताजी का बताना है तो ससुर, यानी अगर हम इंग्लिश में बात करें तो फादर इन लॉ लगेंगे इनके, ठीक है, क्योंकि इस व्यक्ति का बताना है विकी के पापा के साथ। तो विकी के पापा ये उनकी वाइफ और वाइफ के जो पिताजी हुए, तो वाइफ के पिताजी तो उनके क्या लगेंगे? ससुर लगेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ये समझना है कि भाई बात किसकी हो रही है और रिलेशन किसका किससे दिखाना है, ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, ओके। तो I hope आपको समझ में आया, नहीं आया तो एक बार क्या करिए, वीडियो को रिपीट करिए और दोबारा से एक बार कोशिश करिए, तो आपको समझ में ज़रूर आ जाएगा, ठीक है। चलिए हम बढ़ते हैं सेकंड क्वेश्चन की तरफ। सेकंड क्वेश्चन भी इसी की इस तरह इसी तरह है। इसमें क्या बोला है कि भाई एक पुरुष ने एक महिला से कहा, क्या कहा? देखिए यहाँ पे कह कौन रहा है? पुरुष कह रहा है, किससे? महिला से कह रहा है कि तुम्हारे इकलौते भाई के बहन। देखिए तो यहाँ पे बात किसकी हो रही है? तुम्हारे इकलौते भाई, यानी उस महिला के जो कोई भाई होगा। तो यहाँ पे हम बात करते हैं, फिर यहाँ पे किसकी बात हो रही है? इकलौते भाई के बहन। देखिए यहाँ पे बात महिला की हो रही है, क्योंकि एक कोई भी पुरुष है, मान लीजिए कोई पुरुष है, वो किसी महिला से कह रहा है कि तुम्हारे, तुम्हारे यानी तुम जो महिला हो उसके इकलौते भाई, तो महिला का कोई भाई भाई है इकलौता के बहन। अब भाई की बहन तो खुद महिला ही तो होगी ना। अब एक बात बताइए, आप एक बात बोल रहे हो कि आपका जो भाई है और उसकी जो बहन हो, तो आपका भाई यानी आप अगर लड़की हो तो आ, लड़की हो तो आपका भाई हो गया और उसकी बहन आप खुद ही तो होंगे ना। तो यही चीज़ यहाँ पे बोली गई है कि इकलौते भाई की बहन, तो इकलौते भाई की बहन तो खुद ही हो जाएगी, वो बहन मेरी माँ है, ठीक है, मेरी माँ मतलब उस पुरुष की माँ हो गई, तो पुरुष कहाँ बनेगा? नीचे बनेगा।
और ये बन गई इसकी माँ, पुरुष की माँ बन गई। तो बताएँ कि उस औरत का पुरुष की नानी से क्या संबंध है? पुरुष की नानी, यानी अगर नानी हुई तो वो हमारी मम्मी की भी मम्मी होंगी, पुरुष की ये क्या है? माँ। और नानी बताना है तो नानी का रिलेशन दिखाना है तो वो तो नानी तो मम्मी की भी मम्मी हो गई, तो ये हम, ये पुरुष की क्या हो गई? नानी हो गई। इस तरीके से कि पुरुष की मम्मी की भी मन, मम्मी पुरुष की नानी कहलाई जाएगी। अब बताना है कि ये जो औरत है इसका पुरुष की नानी से क्या रिलेशन है। महिला का बताना है पुरुष की नानी से, तो महिला भाई इनकी बेटी ही तो लगेंगी। इस बताइए इसकी जो यहाँ पर है, जो यहाँ पर वुमेन होंगी जो कि पुरुष की नानी है, नानी की जो महिला, नानी की महिला बेटी तो होगी, क्योंकि हमें यहाँ पे महिला का रिलेशन दिखाना है, ठीक है। तो यहाँ पे ये वाली बात समझनी पड़ेगी कि भाई रिलेशन किसका किससे दिखाना है। यहाँ पे क्या बोला था कि कोई महिला पुरुष है जो महिला से बोल रहा है कि तुम्हारे इकलौते भाई की बहन, तुम्हारे यानी जो महिला है उसके इकलौते भाई की बहन वो खुद ही हो जाएगी। मेरी माँ है, मेरी का मतलब ये हो गया कि उस पुरुष की माँ है, तो पुरुष की माँ तो पुरुष को नीचे बना दिया तो महिला भाई उसकी माँ बन गई। तो बताएँ कि उस औरत का यानी इस औरत का, महिला का पुरुष की नानी के साथ क्या रिलेशन है। तो नानी यानी मम्मी की भी मम्मी, तो ये औरत अपनी मम्मी की बेटी ही तो लगेगी, तो कौन सा ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा? सी वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। चलिए थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। तो थर्ड क्वेश्चन में हमारे पास है क्या बोला गया है कि रामू की माता ने रामू से कहा। अब भाई रामू की माता जो है वो रामू से बोल रही है, तो रामू की माता रामू से ऊपर बनेंगी। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ये ध्यान रखना है कि रामू अगर यहाँ पे बनाओगे आप तो रामू की जो माता है वो तो रामू से ऊपर बनेंगी। अब इसकी जो माता है वो रामू से बोल रही हैं कि मेरी माता का एक बेटा है, मेरी माता का एक बेटा है मतलब जो मम्मी है वो रामू से बोल रही है कि मेरी माँ का, यानी इनकी भी माँ कोई है, ये मान लीजिए इनकी माँ, और उनका क्या है, एक बेटा है। अब इनकी माँ का एक बेटा है तो ये आपस में बहन भाई हो गए, ठीक है। जिसका पुत्र नीलेश है, मतलब ये जो बेटा है इनका भी कौन है, एक पुत्र है जिसका नाम है नीलेश, ये हो गया। तो बताना है कि नीलेश का रामू के साथ क्या संबंध है, तो नीलेश जो है वो रामू का क्या लगेगा, नीलेश रामू का क्या लगेगा। देखिए ये कौन हो गए, ये उसके पापा हो गए, पापा की क्या हो गई, ये बहन हो गई, ठीक है, बहन का बेटा। नीलेश का रामू के साथ क्या संबंध है, अगर हम नीलेश का बताना है, ये ध्यान रखिए रामू के साथ, तो रामू की मम्मी और राम मम्मी के भाई रामू को क्या लगे, ये क्या लगे इसके मामा जी, और मामा का बेटा क्या लगेगा, ममेरा भाई लगेगा। सिंपल सी बात है यहाँ पर। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा यहाँ पर, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, देखिए यहाँ पर हमारे पे कज़न भी लिखा हुआ आ सकता है अगर इंग्लिश में आया तो। तो यहाँ पे हमें क्या बोला था कि भाई कि रामू की माँ जो है, रामू की माँ रामू से ऊपर बनाएंगे, वो रामू से बोल रही हैं कि मेरी माँ, यानी उनकी जो मम्मी है रामू की, उनकी भी मम्मी का एक बेटा है, तो ये बेटा बन गया, और उनका भी एक बेटा नीलेश है, तो नीलेश नीचे बन गया। नीलेश का बताना है नीलेश रामू का क्या लगेगा। तो यहाँ पे क्या हुआ कि रामू की मम्मी का कोई भाई है तो वो रामू के मामा जी हो गए, तो रामू के मामा जी का बेटा रामू का क्या लगा, ममेरा भाई लगा, इसलिए ऑप्शन नंबर इसका बी जो है वो बिल्कुल सही होगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्थ देखते हैं। देखिए इसी टाइप से क्वेश्चंस करते जाने हैं सारे, क्योंकि ये यही इसी टाइप से क्वेश्चंस आएंगे, कोई किसकी तरफ बोल रहा है इशारा करते हुए। ठीक है, तो इस बात को आपको बिल्कुल क्या करना है, अच्छे से ध्यान रखना है। चलिए फोर्थ क्वेश्चन में देखते हैं क्या बोला है कि एक लड़के का परिचय कराते हुए अंकित कहता है। तो भाई कह कौन रहा है, कह तो अंकित रहा है, लेकिन अंकित क्या कर रहा है, किसी लड़के की तरफ को का इशारा करते हुए क्या कह रहा है कि वह मेरे दादा के बेटे की बेटी का बेटा है। तो अंकित है, कोई अंकित के कोई दादाजी हैं। अब यहाँ पे बात कौन कर रहा है, अंकित कह रहा है ना, तो अंकित क्या बोल रहा है कि मेरे दादा, यानी किसके दादा, अंकित के दादा। तो सबसे पहले क्या बनाइए, अंकित के दादाजी ही बना लीजिए। तो दादाजी कौन होते हैं, अंकित के कोई फादर होंगे, फादर के भी फादर, ये बन गए अंकित के दादाजी। दादा के बेटे, तो दादा के बेटे, बेटे खुद ही हो गए ना ये, बेटे की बेटी का, तो बेटे की भी कोई क्या है, एक बेटी हो गई यहाँ पर मान लीजिए, और उनकी भी बेटी का बेटा है, तो बेटा कहाँ बन गया, ये नीचे बन गया, बन गया कोई। देखिए एक बार इसे फिर से समझ लीजिए, इसमें क्या बोला गया है। तो देखिए इसमें क्या बोला गया है कि एक लड़के का परिचय कराते हुए कह कौन रहा है, अंकित कह रहा है ना। क्या बोल रहा है कि वह मेरे दादाजी, मेरे किसके दादा, मेरे का मतलब यहाँ पे किससे आया, अंकित से आया। तो सबसे पहले अंकित के दादाजी बना लीजिए, अंकित के दादाजी बन गए, दादा फादर के भी फादर दादाजी हो गए। फिर दादाजी के कोई बेटे हैं तो दादाजी के बेटे ये खुद ही हो गए यहाँ पर, उनके भी बेटी है, मतलब इनकी भी कोई क्या है, बेटी है, तो बेटी यहाँ पे बन गई, तो यानी ये अंकित की बहन हो गई। और बेटी की भी बेटी का मतलब यहाँ पे बेटे की बेटी का भी क्या है, बेटा है, तो बेटा इनका नीचे बन गया। उसके बाद बोलना है कि यह लड़का अंकित से कैसे संबंधित है। यह लड़का मतलब ये वाला जो लड़का है, ये क्या है, लड़का, ये लड़का अंकित से कैसे संबंधित है, इस लड़के का रिलेशन बताना है अंकित से। तो ये लड़का क्या होगा, देखिए ये उसकी हो गई मम्मी, ये लड़के की मम्मी, मम्मी का क्या हो गई ये मामा जी, मामा जी के आप क्या लगोगे, भांजे ही तो लगोगे, तो मामा जी के क्या हो गए, भांजे हो गए, इसलिए इसका डी वाला ऑप्शन सही होगा। ये क्या लगेगा इसका, ये लड़का जो है वो अपने मामा जी, क्योंकि ये मामा जी हो गए, मम्मी का भाई हमारे मामा जी लगे, तो मामा जी के हम क्या लगेंगे, भांजे लगेंगे, तो इसलिए इसका डी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। तो देखिए यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है, सीधे सीधे आपको ध्यान रखना है कि भाई क्वेश्चन में कह कौन रहा है, जो कह रहा है वो अपने बारे में अगर बोल रहा है तो उसी से शुरू कर दीजिए। ठीक है, चलिए फिफ्थ क्वेश्चन देखते हैं।
तो देखिए इस क्वेश्चन में हमसे क्या कहा है, फिफ्थ क्वेश्चन में अनिल की ओर इशारा करते हुए मेघा कहती है। अब मेघा कह रही है लेकिन अनिल की तरफ इशारा कर रही है, तो मान लीजिए ये कोई, ये मेघा है हमारी, मेघा महारानी जी, और यहाँ पे हो गए हमारे अनिल महाराज जी, ठीक है। अब मेघा क्या कह रही है, अनिल की तरफ को इशारा कर रही है, कह रही है कि उसकी माँ, किसकी माँ, अनिल की माँ। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, अगर बोलता मेरी माँ बोलता तो मेघा अपनी खुद की माँ की बात कर रही होगी, ठीक है। लेकिन यहाँ पर क्या बोला है कि उसकी माँ यानी अनिल की माँ, तो अनिल की माँ तो ऊपर बन गई अनिल से, ये हो गई अनिल की माँ, ठीक है। माँ के भी पिताजी हैं, तो माँ के पिताजी तो ऊपर ही बनेंगे, तो इसमें यहाँ पे बन गए माँ के पिताजी बन गए, ठीक है। ध्यान रखिएगा, थोड़ा सा यहाँ पे डायग्राम यहाँ कंजेस्टेड हो गया, बट इसे ध्यान देंगे अनिल की माँ और माँ के भी पिताजी, ठीक है। माँ के पिताजी मेरे भाई के दादा हैं, मेरे भाई यानी किसके भाई, मेघा के भाई। तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पे मेरे किसकी बात हो रही है, तो मेरे का मतलब हो गया मेघा का कोई भाई है, तो मेघा का ये भाई हो गया। मेघा के भाई के दादाजी हैं, दादाजी का मतलब क्या है, पापा के भी क्या है वो पापा हैं, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा कि बात यहाँ पे किसकी हो रही है। तो यहाँ पे हमें क्या बताना है, देखिए दादाजी कैसे बनेंगे, अगर कोई इनके फादर हुए, ठीक है, और फादर के भी फादर यानी फादर के फादर ये वाले यहाँ ये ही तो बन गए, फादर के भी फादर, तो ये तो इधर दादाजी बन गए, बन गए। क्या बोला एक बार फिर से देखिए, उसकी माँ यानी अनिल की जो माँ है, माँ के भी जो पिता हैं, तो माँ के पिता माँ से ऊपर बन गए। मेरे भाई के दादा, मेरे भाई यानी मेघा का कोई भाई है, दादा का मतलब क्या होगा, फादर के भी फादर हो गए, तो ये हमने फादर बना दिया और फादर के भी फादर यही है, तो ये हो गए इनके दादाजी। इसका मतलब ये दोनों आपस में भाई बहन तो हुए, ये इसके दादाजी, ये इसके दादाजी हैं, यानी ये इसके फादर हैं और ये इसके फादर हैं। अरे भाई देखिए यहाँ पे क्या है, ये जो मैंने सर्कल बनाया ये वाला जिससे मैं ब्लैक से दिखा रही हूँ, ये और ये, इनका क्या रिलेशन है, बेटा, ये इसका बेटा और ये इसकी बेटी, तो ये दोनों आपस में क्या हो गई, बहन भाई हो गए ना ये आपस में, तो ये बहन भाई हो गए। अब हमें दिखाना किसका है, अनिल मेघा से कैसे संबंधित है, अनिल मेघा से, तो भाई मेघा का अनिल क्या लगेगा, ठीक है। तो देखिए कैसे दिखाएंगे, मेघा के कोई फादर है, फादर की कोई बहन है, बहन का भाई, तो अनिल का बताना है ना, अनिल मेघा से, अनिल का मेघा से क्या संबंध होगा। तो देखिए यहाँ पे क्या है, मेघा के फादर, ये मेघा के भी फादर हो गए, फादर की बहन, बहन का बेटा, बहन का बेटा हमारा क्या लगेगा, कजिन लग जाएगा। तो इसलिए इसका ऑप्शन कौन सा सही होगा, बी वाला इसका ऑप्शन जो है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा कि अनिल जो है वो मेघा का क्या लगेगा, कजिन लगेगा, ठीक है। तो क्वेश्चन में आपको समझना है कि भाई बात किसकी हो रही है और कहा किसे जा रहा है, रिलेशन किससे किसका दिखाना है। तो डोंट वरी, ऐसे हम क्वेश्चंस और भी करेंगे ताकि जो डाउट्स हैं थोड़े बहुत वो भी क्लियर हो जाएं। तो अगर वीडियो एक बार में नहीं समझ में आ रही हो तो इसे दो या तीन बार रिपीट करिए, क्योंकि ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है और यहाँ पे गलती होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। लेकिन हम क्वेश्चंस की प्रैक्टिस ऐसे करेंगे कि आपकी कोई भी गलती नहीं होगी, ठीक है। तो उसके लिए चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना पड़ेगा, तो ज़रूर करके चाहिए। और मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.